आज के टाइम पे ऐसा कौन है जो अर्चना गौतम को नहीं जनता अर्चना बिग बॉस की ऐसी कंटेस्टेंट है जो लोगों को इरिटेटिंग भी लगती है और एंटरेटेनिंग भी लेकिन अर्चना अपने फांस को कभी डिसपॉइंट नहीं करती है और हमेशा एंटरेटेन करने की कोशिश करती है तो आज हम इस वीडियो में देखें लिए कैसे अर्चना एक गाउं से निकल कर बिग बॉस तक का सफर दे किया अगर आप अर्चना को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो एंट तक सरूर देखें अर्चना का पूरा नाथ है अर्चना गोतम और उनके घरवाले प्यार से उन्हें आशु कहके बुलाते हैं अर्चना का जन एक सेप्टेंबर 1995 को मेरट उत्तकुदेश में हुआ था अर्चना प्रोफेशन से एक्ट्रेस, मॉडल और पॉलिटीशियल है अर्चना के फादर का नाम है गोतम बुद्ध जो प्रोफेशन से पॉलिटीशन है इनकी मतर का नाम है सुनीता गौतम जो हाउस वाइफ है अर्चिना के तीन भाई भी है जिनका नाम है मीशु, विने और गुलशन अर्चिना ने अपनी स्कोलिंग शांता मार्ख गर्ल इंटर कॉलेज मेरट से कम्पलीट की थी और मेरट के ही कॉलेज आई आइम टी कॉलेज से बाचिलर्स इन जेर्नलिजम और मास कम्मिकेशन में ग्रेजुएशन की थी अर्चिना बच्पन से ही एक्ट्रेस बनना जाती थी, इसलिए उन्होंने बैचिलर्स में ही मॉडलिंग स्टार्ट कर दी थी 2014 में वो मिस उत्रप्रदेश बनी थी, 2018 में उन्होंने मिस पिकनी इंडिया का टाइटल जीता था 2018 में ही उन्होंने मिस कोस्मो वर्ल्ड में इंडिया को रिप्रेजेंट किया था और 2018 में उन्होंने मिस टैलेंट वर्ल्ड का टाइटल जीता था बात करते हैं अर्चिना के फिल्मी करियर की तो उन्होंने 2016 में ग्रेट प्रान मस्ती में गाउं की गोरी का रोल प्ले किया था 2017 में उन्होंने हसीना पारकर में सलमा का रोल प्ले किया था 2017 में ही भारत कंपनी में अनीता भारतवाज का रोल किया था और 2019 में उन्होंने जंक्शन वारनसी में एक आइटम सॉंग किया था। और साथ ही अरशना कुछ तेलगू फिल्म्स में भी नजर आई है। बात करें उनके म्यूजिक वीडियो की, तो अरशना ने 2018 में अपना सबसे पहला म्यूजिक वीडियो किया था हाले दिल, जिसकी सिंगर थी शिबानी डांडेकर और अनुशा डांडेकर की बहन अपेक्शा डांडेकर, 2019 में उन्होंने अलताव सईद का गाना बे इंतेहा किया था, 2020 में वो हिंदी सॉंग दाइनमाइट और नशाजादा में नजर आई थी, उन्होंने एक हर्यानवी सॉंग भी किया था सांस, और पंजाबी सॉंग किया था आईलाइनर और बुगुए, और 2021 में वो एक और पंजाबी सॉंग एक तरी खातिर में भी नजर आई थी, अर्शिना गौतब ने राजनीती में भी अपना हाथ आजमाया था, साल 2021 में उन्होंने इंडियन नेशनल कॉंग्रेस चोईन की थी, फिर उन्हें यूपी की हस्देनापुर सीट से टिकेट मिला था, उन्होंने 2022 में MLA का चुनाव नड़ा था, लेकिन वो हार गई थी, हलाकि उनका यू राजनीती में आना लोगों को पसंद नहीं आया था, उनकी बिक्नी में तस्वीरे काफी वाइरल हुई थी, एक्टरस को स्लट शेम का शिकार धोना पड़ा था, हलाकि बाद में उन्होंने सबसे रिक्वेस्ट भी किया था, कि उनको प्रोफेशन और पॉलिटिकल करियर को मर्जना किया जाए, इसके बाद अरजना गौतम को मोका मिला, बिग बॉस सोला में एंट्री रेने का, अरजना गौतम अपने फ्रांस को खूब एंटेटेल करती है, उनका बोल्ड और स्ट्रेट फोवर्ड अंदास लगों को खूब पसंदाता है, हाला कि वाइलन्स के चलते उन्हें एक बार घर से बाहर निकाल दिया था, लेकिन उनकी फैन फॉलोविंग इतनी थी कि उन्हें घर में वापिस लेके आना पड़ा, अर्जिना गौतम एक स्ट्रॉंग कंटेंटेंट है और वो शो में काफी अच्छा कर रही है, आपको क्या लगता है, अर्जिना ये शो जीत पाएंगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, बात करें अर्जिना गौतम के घर की, तो अर्जिना अपनी फैमिली के साथ मेरट उत्रप्रदेश में रहती है, बात करें अर्जिना के कार कलेक्शन की, तो हर्जिना के पास एक किया है, जिसका पराइस है लगबग 17 लाक रुपे, और एक स्कोड़ा भी है, जिसका प्राइस है लगबग 11 लाक रुपे, अर्चिना गौतम सोचल मीडिया पर खासा एक्टिव रहती है। बात करें उनके इंस्टेग्राम अकाउंट की तो उनके 1 मिलियन फॉलोवर हैं और फेस्बुक पर उनके 8.5 मिलियन फॉलोवर्स हैं। बात करें अर्चिना गौतम के इंकम की तो अर्चिना मुवीज, आड और मुजिक वीडियो से काफे अच्छा पैसा कमा लेती हैं। वो हर एक प्रोजेक्ट के लिए 1-2 लाक रुपे चार्ज करती है। रिपोर्ट्स की माने तो अर्चिना की नेटवर्ट लगबग 1-2 करोर कि तो यह है।